नमस्कार दोस्तों, मैं kiran आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel pkeducationcore पर। और लास्ट लेक्चर में मैंने बात की थी 1857 की क्रांति के बाद जो परिवर्तन आए थे आर्थिक नीतियों में अंग्रेज़ों के, उसके बारे में। तो बात की थी कृषि के बारे में, किस तरीके से कृषि के लिए नीतियाँ बनाई गई और क्या क्या कारण थे कृषि के पिछड़ेपन होने के और किसानों की स्थिति क्या थी, किस तरीके से व्यवस्थाएं लागू की गई थी। तो जिन्होंने भी वो लास्ट वीडियो नहीं देखा है, इससे जस्ट पहले वाला वीडियो, वो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो प्लीज़ आप वहाँ से देख सकते हैं और उस लेक्चर को समझ सकते हैं। आज हम बात करेंगे उद्योगों के बारे में। तो उद्योगों में पहले बात करेंगे रेलवे के बारे में। उद्योगों में आप एक बात बताइए कि क्यों उद्योगों की आवश्यकता हुई? अंग्रेज़ों को 1857 की क्रांति के बाद या उसी ड्यूरेशन में ये चीज़ समझ में आई कि अगर किसी भी देश पर हमें अपना शासन नियंत्रित रखना है तो हमें यहाँ पर परिवहन और संचार व्यवस्था को सुदृढ़ करना होगा, भारत के लिए नहीं, उन्हें अपने लिए। तो इसी के प्रोसेस में उन्होंने शुरू किया रेलवे का विकास। रेलवे का विकास जब शुरू हुआ तो भारत के परिवहन व्यवस्था में एक तरीके की क्रांति पैदा हो गई। जो पहली रेलवे लाइन बिछाई गई वो 1853 ईस्वी में बम्बई और थाने के बीच बिछाई गई। ये क्वेश्चन अक्सर कर प्री में बिल्कुल एग्जैक्टली पूछा जाता है। अगले ही साल रेल मार्ग में जो रेल मार्ग थे उनको बंगाल के पश्चिमी क्षेत्र कोयला खानों के साथ जोड़ दिया गया। जोड़ा इसलिए गया था कि ताकि माल की आवाजाही बहुत आसानी से हो सके और कच्चे माल को प्रॉपर वे में बंदरगाहों तक पहुंचाया जा सके। फिर 1856 में मद्रास को आरकोनाम से जोड़ा गया। आरकोनाम एक तमिलनाडु की जगह है, वहाँ पर इसे, वहाँ से इसे जोड़ा गया। इन सब चीज़ों में जो निजी कंपनियां थीं उनको, उनके जो प्रयास थे उससे रेलवे का विकास तो बहुत तेज़ी से हो रहा था, लेकिन फ़ायदा भी उन्हीं को हो रहा था। जो ब्रिटिश व्यापारी थे उन्हीं को भारी मुनाफा भी हो रहा था। शुरुआत में क्या हुआ, रेलवे की जो बड़ी लाइनें थीं उनके निर्माण पर अधिक जोर दिया गया और जो जैसे बम्बई, कलकत्ता, मद्रास और इसी के साथ साथ क्या हुआ कि जो देश के महत्वपूर्ण भीतरी भाग थे उनको तो जोड़ा ही गया, लेकिन उन उन क्षेत्रों को बंदरगाहों से भी जोड़ा गया। जोड़ने का एक कारण था कि किसी तरीके से कृषि का जो सामान है उसको बंदरगाहों तक आसानी से पहुंचाया जा सके। एक बात और मैं आपको क्लियर कर दूंगी, अगर आप लोगों को लगता होगा कि मैं पीटी के फैक्ट नहीं बताती हूँ इसमें, मेरा एक मेन ऑब्जेक्टिव ये है इन वीडियोस को डालने का, पीटी के फैक्ट आप हज़ारों वीडियोस देखिए यूट्यूब पे पड़े हुए हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। पीटी के फैक्ट से आप बुक्स आप 10-15 टेस्ट सीरीज़ लगाइए या आप पढ़ना शुरू करेंगे स्पेक्ट्रम वगैरह तो उसमें बहुत है। मैं एक कॉन्सेप्ट क्रिएट करना चाहती हूँ आपके अंदर कि ताकि आपको हिस्ट्री की समझ हो जाए कि किस तरीके से अंग्रेज़ों की नीतियाँ थीं और किस तरीके से उन्होंने भारत पर अधिकार किया, तब जाके कहीं हमें स्वतंत्रता मिली। तो पीछे की पूरी जो चीज़ें हैं या जो पीछे की पूरी एक हिस्ट्री है उसको क्रिएट समझाना चाहती हूँ मैं आपको, ठीक है। तो नेक्स्ट है, और ये जो बात अभी मैं बता रही हूँ आपको, इसके नेक्स्ट में हम ऐसे कुछ क्वेश्चंस की सीरीज़ लाएंगे जिसमें आपके सामने पीटी के बहुत सारे फैक्ट होंगे। आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और देखेंगे आपके अंदर उतना कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा धीमे धीमे। फिर है 19वीं सदी के अंत तक पच्चीस हज़ार किलोमीटर जो था वो देश के रेल मार्गों से जुड़ गया था। इन रेलवे लाइनों का उद्देश्य यह था, वही जो मैंने अभी डिस्कस किया कि महत्वपूर्ण उद्देश्य इसका यही था कि सभी क्षेत्रों को जोड़ दिया जाए ताकि अंग्रेजों के आर्थिक हित पूरे हो सकें। अंग्रेजों के आर्थिक हित उसी में थे कि भाई भारत भारत के किसी भी कोने में अगर कोई वस्तु बन रही है और वो अंग्रेजों के उपयोग में किसी भी तरीके से अगर आ रही है तो उसको किसी तरीके से बंदरगाहों तक पहुंचाना और उस माल का व्यापार करना विदेशों के हित में, तो वो सारी चीज़ें थी। वही हुआ क्या, दूसरी तरफ आप एक चीज़ देखिए कि जो देश के भीतरी भाग थे उनको आपस में नहीं जोड़ा गया। क्यों नहीं जोड़ा गया? क्योंकि वो उनका ये मोटिव तो बिल्कुल था ही नहीं कि भारत किसी भी तरीके से अपने आप में सक्षम बने या उसके उद्योग धंधे विकसित हों या लोग आपस में एक दूसरे से जुड़ें, ये उनका कोई ऐसा उद्देश्य नहीं था। और उन्होंने जो माल भाड़े की नीति बनाई थी वो भी देखिए कितनी अलग नीति थी कि अगर मतलब माल को दूर जाना है तो पैसा सस्ता है और अगर माल देश के अंदर रहेगा तो पैसा महंगा है। मतलब कि अगर जो कोई भी व्यक्ति अपने माल को देश के भीतरी भागों में अगर बेचना चाहता है या पहुंचाना चाहता है तो माल भाड़े की जो नीति थी वो किराया उसको अधिक पे करना पड़ता था। और जो माल निर्मित माल को अगर वो बंदरगाह तक पहुंचाते थे तो उसका किराया उन्हें कम देना पड़ता था। अब आप एक बात बताइए, अगर किसी भी देश में या कहीं पर भी कोई चीज़ उत्पादित की जाएगी तो जो व्यापारी होगा वो उस चीज़ को वहाँ देना ज़्यादा पसंद करेगा जहाँ पर उसे पैसा कम देना पड़ रहा है। तो वही चीज़ ये हुई कि देश का जो किसी भी तरीके से देश का सारा माल विदेशों में पहुँचाना, मतलब ब्रिटिश शासन के थ्रू इंग्लैंड पहुँचाना, ये सारी चीज़ें थी। तो उसका माल भाड़ा ज़्यादा था और बंदरगाहों तक पहुंचने वाले का माल माल भाड़ा कम था। रेलवे का विकास कर हर तरीके से ये अपने उद्देश्यों की पूर्ति करना चाहते थे, जैसे फौज का स्थानांतरण करना। अब फौज का स्थानांतरण मतलब समझिए क्या कहना चाह रहे हैं कि अगर जब अठारह सत्तावन की क्रांति हुई तो जहाँ जहाँ विद्रोह भड़के वहाँ पर इनकी फौज अचानक सक्रिय नहीं हो पाई, ना वहाँ पहुँच पाई, क्योंकि संचार साधनों की कमी थी। अब उस कमी को इन्होंने यहाँ आके पूरा किया और उसको देखा कि भाई अगर हमें लग रहा है कि किसी भी देश के किसी भी कोने में दंगे भड़क सकते हैं, वहाँ पर हमारे खिलाफ विद्रोह हो सकते हैं या कोई ऐसी नीतियाँ बन सकती हैं जो अंग्रेज़ों के खिलाफ थी उस टाइम पे, तो उन्होंने इसके लिए क्या किया कि फ़ौज का स्थानांतरण बहुत आसानी से अब हो सकता था रेलवे के आने से। और इससे क्या हुआ कि वस्तुओं का आवागमन बहुत तीव्र तीव्र हुआ। रेलवे के आने से वस्तुओं का आवागमन बहुत तीव्र हुआ। कैसे हुआ? माल जो था अब वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत ही आसानी से और संरक्षित तौर पर पहुंच सकता था बिना टूट फूट के। पैसे भी कम है, मतलब सस्ता भी है, सुरक्षित भी है। हर व्यापारी यही चाहता है, जो भी मार्केट में अपने माल को बेचेगा वो यही चाहता है कि हमारा जो माल है वो कम से कम ख़राब हो और आसानी से जहाँ तक उसकी, जहाँ उसे पहुँचना है वहाँ वो पहुँच जाए। तो अपने स्थानों पर पहुँचने लगा और देश में जो वस्तुएं उत्पादित हो रही थी, जो संपूर्ण भारत में जो वस्तुएं उत्पादित हो रही थी, अब उनकी पहुंच बाजार तक आसानी से होने लगी थी, क्योंकि संचार माध्यम बढ़ा, रेलवे आया, तो इससे क्या हुआ कि संपूर्ण वस्तुओं वस्तुओं की पहुंच आसानी से मार्केट तक होने लगी थी। हर माल का एक उद्देश्य होता है कि भाई किस तरीके से ये बाजार में पहुंचे, तो वो चीज़ें अब आसानी से होने लगी थी। दूसरी ओर अकाल के खतरे भी कम हो रहे थे। अकाल के खतरे ऐसे कम हो रहे थे कि खाद्यान्नों की पहुंच सुनिश्चित हो गई उन जगहों पर जहां पर कृषि धोखा दे जाती थी या जहां पर मानसून दगा दे जाता था। अब ऐसा तो कभी होता नहीं था कि पूरे भारत में एक साथ बारिश ही नहीं होगी या एक साथ कृषि ही उत्पन्न नहीं होगी, तो ऐसा नहीं होता था। तो जिन भागों में वो कृषि उत्पन्न हुई वहाँ से माल को दूसरी जगह पहुँचाया जा सकता था आसानी से, जहाँ पर जहाँ पर कृषि उत्पादन नहीं हुआ था। तो इससे क्या है, कहेंगे कि अकाल के खतरे भी कम हो गए और जो कारखाने थे उन तक कच्चे माल की कच्चे माल का पहुंचना भी सुनिश्चित हो गया था। मतलब कोयला और कच्चा माल आसानी से वहां तक पहुंचने लगा था। वस्तुओं की कीमतों पर भी नियंत्रण हुआ। वस्तुओं की कीमतों पर नियंत्रण इस तरीके से हुआ, आप एक चीज़ मानिए, आपने कोई वस्तु किसी मार्केट में एक जगह स्पेसिफ स्पेशली स्पेशली कोई जगह है, आपने सिर्फ वहीं पर उसको देखा, उसके अलावा पूरे मार्केट में कहीं आपको नहीं मिलेगी, तो जाहिर सी बात है उस वस्तु की कीमत ज़्यादा होगी। लेकिन अगर उसी वस्तु की कीमत आज एक शहर में भी है, दूसरे शहर में भी है, आप शहर देश के किसी भी कोने में चले जाइए, वो आपको उसी रेट पे उसी जगह मिलेगी, तो आपको क्या लगेगा कि वस्तुओं की कीमतों पर नियंत्रण हो सका। और इसके बाद क्या हुआ कि इन सब चीज़ों के साथ साथ रेलवे के विकास होने से एक चीज़ का और नया निर्माण हुआ, वो था एक नए वर्ग का उदय हुआ। अब जो रेल बनी थी, रेलवे का जो मार्ग बने थे, उनको भी तो रख रेख रखाव के लिए, उन्हें भी देख रेख करने के लिए किन्हीं व्यक्तियों की तो ज़रूरत होगी ना। तो उनकी ज़रूरत के लिए एक अकुशल श्रमिक जो किसी काम में और नहीं लगे हुए थे या उन्हें और किसी चीज़ में उनके पास कोई टेक्नोलॉजी की नहीं थी और ना ही वो कोई स्पेसिफाई कोई काम करते थे, वो थे अकुशल श्रमिक। तो जिनको रेल मार्ग का निर्माण और उनके रखरखाव का भी काम दिया गया। रेलवे के साथ साथ क्या हुआ, अब सड़कों, जो गांव थे उनको सड़कों से जोड़ा गया ताकि गांव के जो देश के छोटे-छोटे गांव थे उनसे भी उत्पादित वस्तुओं को आसानी से रेलवे के थ्रू रेलवे में पहुंचाया जा सके और उनका जो मेन उद्देश्य है पहुंचाना बंदरगाहों तक वो पहुंच सकें। तो परिवहन संचारों के सुधार में अलग-अलग क्षेत्र नज़दीक में आए।
ये मैंने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था आपके साथ कि किस तरीके से जुड़ा हुआ, जब आर्थिक नीतियां बनी तो उनमें किस तरीके से लोग आपस में एक दूसरे से जुड़े। वो यही था कि जब रेलवे का विकास हुआ तो किस तरीके से लोग एक दूसरे के नज़दीक आए। फिर इसमें है कि अब अब आती है बात भारत में आधुनिक उद्योग। आधुनिक उद्योगों के लिए आ, कुछ 19वीं सदी के उत्तरार्ध में भारत में कुछ आधुनिक उद्योग अस्तित्व में आए थे। उसमें से थे दो महत्वपूर्ण उद्योग, बागान उद्योग और मशीन उद्योग। तो जो बागान उद्योग और मशीन उद्योग थे, इन दोनों पर जो स्वामित्व था वो ब्रिटिश कंपनियों का ही था। कुछ जो थे उन पर उनके मालिक भारतीय थे, मगर इन पर इनके उद्योगों के साथ ब्रिटिश कंपनियों ने कोई ना सहयोग किया, तो इस वजह से ये विकास भी नहीं कर पाए। औद्योगिक विकास के प्रारंभ दौर में हर देश को विदेशी प्रतियोगिता से अपने को बचाने के लिए एक संरक्षण की नीति अपनानी पड़ती है कि किस तरीके से हम अपने व्यापार को संरक्षित रख सकें। इस तरीके की कोई भी नीति अंग्रेजों ने नहीं अपनाई भारत के प्रति, और इसका कोई भी औद्योगिक जो हुआ विकास वो 18 जो हम देश स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस, उसके बाद ही इन चीज़ों पर काम किया गया, उससे पहले ऐसी कोई भी नीति नहीं बनाई गई। अब इसमें ही अब आता है बागान उद्योग। बागान उद्योगों में क्या हुआ, यूरोप ने जिन भारतीय स्रोतों का सबसे अधिक उपयोग किया था उनमें से एक महत्वपूर्ण उद्योग था बागान उद्योग। बागान उद्योगों में क्या था, बागान में जैसे नील की खेती, चाय के बागान और कॉफ़ी, रबर और सिनकोना आदि महत्वपूर्ण बागान थे। नील की खेती का क्या था कि 18वीं सदी के अंतिम वर्षों में, मतलब 18वीं सदी के अंतिम वर्षों में नील एक नील से रंग तैयार किया जाता था और इसकी जो खेती होती थी वो बिहार और बंगाल के कुछ खास जिलों में की जाती थी। 1805 तक भारत से निर्यात के लिए एक यह एक महत्वपूर्ण वस्तु बन गई थी नील। मगर 19वीं सदी के अंत तक आते आते नील की मांग घटने लगी, क्योंकि अब कृत्रिम रंग बन के आने लगे थे मार्केट में, इसलिए ये कम हो गया। उसी के साथ साथ चाय के बागान, चाय के बागानों का क्या हुआ कि चाय के बागान में कुछ समय बंग, ये जो चाय के बागान थे वो अधिकांश कहाँ थे, असम, बंगाल और दक्षिण भारत में। और इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 19वीं सदी के मध्यकाल में हुई थी और ये जल्द ही सबसे बड़ा एक उद्योग बन गया। जो चाय के बागान थे वो एक सबसे बड़ा उद्योग बन गया। और इसमें क्या हुआ कि जो 20वीं सदी के आरंभिक वर्षों में, मतलब शुरुआत में, संसार में चाय का चाय सबसे बड़ा एक ऐसा स्थान बन गया भारत का कि सबसे अधिक चाय यहाँ पर उत्पादित होती है और बाज़ारों पर इसने संसार के बाज़ारों पर प्रथम स्थान पर अपना आ, अपना स्थान स्थापित कर लिया।
ऐसे ही इसमें काफ़ी कॉफ़ी, रबड़ और सिनकोना आदि महत्वपूर्ण बागान थे। उद्योगों में और भी कुछ थे जो सूती कपड़े और जूट प्रमुख था। तो अठारह में बम्बई में पहली सूती कपड़े की मिल खोली गई और भारतीय सूती कपड़े की जो मिलें थीं उनको तो पहले अंग्रेजी कपड़ा मिलों से और उसके बाद जापानी कपड़ा मिलों से भी प्रतियोगिता करनी पड़ी और तब जाके इसको सफलता मिली। ज़्यादातर सूती कपड़े जो भारत में थी वो बम्बई, मद्रास और अहमदाबाद में थी। आरंभ में क्या हुआ कि जूट उद्योग बंगाल का एक छोटा सा उद्योग था, कुटीर उद्योग, कुटीर उद्योग था, मतलब जो खुद ही उत्पादन और खुद ही सर्विस वाला, ठीक है ना, कुटीर उद्योग का मतलब आप समझते हैं, तो उस तरीके का उद्योग था। फिर 1855 में वहाँ पहला जूट कताई कारखाना खोला गया। कुछ समय तक भारतीय उद्योगों को कहाँ के स्कॉटलैंड की जूट मिलों से भी सामना करना पड़ा। 19वीं सदी के अंतिम चरण में भारतीय जूट का विश्व व्यापार में लगभग एकाधिकार सा स्थापित हो गया था। आधुनिक उद्योगों के लिए लोहा, इस्पात, सीमेंट, विविध रसायन एवं ऊर्जा की भी आवश्यकता होती है। खनिज तेल में जो खनिज तेल था उससे पहले कोयला ही एकमात्र ऊर्जा का स्रोत था और भारत की जो कोयला खदानें थीं उनमें जो काम शुरू हुआ था वो अट्ठारह सौ चौवन ईस्वी में शुरू हुआ था। तो जो रेलवे के उद्योगों के विकास के लिए सबसे अधिक मांग थी वो कोयले की ही थी, तो इसका अधिकांश भाग रेलवे के उद्योग में और रेलवे के रेलवे की खपत में ही जाता था। परंतु भारत में क्या हुआ, भारत में लोहा और इस्पात उद्योग की शुरुआत तब हुई प्रॉपर रूप में जब जमशेदपुर में प्रसिद्ध टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी का कारखाना स्थापित हुआ और बाद में फिर बंगाल और मैसूर में भी कारखाने स्थापित किए गए। फिर भी खपत, फिर भी भारत में अगर कहेंगे तो लोहा और इस्पात का उत्पादन कम ही रहा और रसायन उद्योगों की तो बहुत ही कमी रही, मतलब इसे नगण्य भी कह सकते हैं। इनमें भारतीय स्वामित्व वाला एक प्रमुख प्रयास था जिसे कहते हैं चीनी उद्योग। चीनी उद्योग ऐसा उद्योग था जिसको 1930 में तेजी से इसका विकास हुआ और मशीनी उद्योगों का बहुत कम प्रगति हो पाई। उसके पीछे कई कारण थे, क्योंकि हमें जिन कारणों से कमी थी उनको मशीनों को हमें विदेशों से आयात करना पड़ता था, मतलब बाहर से आयात करनी पड़ती थी। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि कुछ सुधार तो हुए, मगर स्वाधीनता मिलने के बाद ही सही से उद्योगों का सुधार होना शुरू हुआ। क्योंकि अंग्रेजों की एक नीति थी कि अगर आपको उनको भारत क्या कच्चे माल के रूप में चाहिए था, कच्चे माल यहाँ से जाए और इंग्लैंड से बना हुआ माल भारत में आए, और इससे क्या होता था, जो विदेशों से माल आता था उस पर भी भारत को हाई ड्यूटी देनी पड़ती थी। तो इस तरीके से इन्होंने पूरा बिछा रखा था अपना नीतियों का जाल कि किसी भी तरीके से भारत का ही हमेशा शोषण होता रहे और इसमें कोई भी आ, इसकी कोई तरक्की ना हो, ना ही इन उद्योग स्थापित करने पर या रेलवे स्थापित करने पर इनका कभी कोई ऐसा मकसद नहीं रहा कि भारत की किसी भी तरीके से प्रगति हो या भारत के परिप्रेक्ष्य में कुछ इसमें अच्छा हो। तो आज का ये मेरा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है दोस्तों, और अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। इसी के साथ अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।